रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। कुछ दिन पहले राजस्थान के कृषि मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर यह पोस्ट किया था। लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान कैबिनेट मंत्री मीणा ने एक वचन दिया था, या यूं कहें कि दावा किया था। उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दौसा समेत सात सीटों की जिम्मेदारी मुझे दी है। इन सात सीटों में से अगर एक भी सीट भारतीय जनता पार्टी हार जाती है तो वो इस्तीफा दे देंगे। अब राजस्थान में किरोड़ी लाल मीणा के वचन की चर्चा जोरों पर है। नमस्कार, मेरा नाम है कनुप्रिया सत्तन और आप देख रहे हैं Amar Ujala Rajasthan. चलिए आगे बढ़ते हैं इस खबर पर। उसके पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। बात करते हैं किरोड़ी लाल मीणा की। चुनाव परिणाम के बाद सात में से चार सीट भरतपुर, धौलपुर, करौली, दौसा और टोंक सवाई माधोपुर सीट पर भारतीय जनता पार्टी हार चुकी है। यही वजह है कि मंत्री किरोड़ी लाल मीणा के वचन को बार-बार याद किया जा रहा है। अब उनके वचन के अनुसार मीणा ने दफ्तर जाना बंद कर दिया। सूत्रों के हवाले से खबर यह है कि मीणा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि इस इस्तीफे को लेकर बीजेपी के नेता कुछ भी बोलने से अभी बचते नजर आ रहे हैं। जानकारी जो मिली है उसके अनुसार कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने चार जून को इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद से ही वो दफ्तर जाना भी बंद कर चुके हैं। यही वजह है कि आचार संहिता खत्म होने के बावजूद उन्होंने सरकारी गाड़ी भी वापस नहीं ली। मीणा इस समय अपनी निजी गाड़ी में ही घूमते नजर आते हैं। हालांकि खबर तो यह भी है कि पार्टी आलाकमान ने किरोड़ी लाल मीणा का इस्तीफा अस्वीकार कर दिया है। बता दें कि दौसा किरोड़ी लाल मीणा का गढ़ माना जाता रहा है, लेकिन इस बार के लोकसभा चुनाव में दौसा सीट पर कांग्रेस ने भारी मतों से जीत दर्ज की। पूर्वी राजस्थान में मंत्री किरोड़ी लाल मीणा का किला ढह गया है। ऐसे में यह माना जा रहा है कि किरोड़ी लाल मीणा ने इसी के चलते Office जाना बंद कर दिया, सरकारी वाहन का उपयोग बंद कर दिया और अपना इस्तीफा बीजेपी के आला कमान को सौंप दिया है। कयास तो यही लगाए जा रहे हैं। बहरहाल इस पूरे मामले पर आप क्या राय रखते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।